कोरोना के मामले मध्य प्रदेश में कम होने का नाम नहीं ले रहे। जब ऐसा लगता है कि मध्य प्रदेश में कोरोना के जो नए आंकड़े आ रहे हैं, जो नए मामले आ रहे हैं, वो थम गए हैं, तो वहीं अगले दिन एक बार फिर से उनमें ज़बरदस्त उछाल देखने को मिलता है। एक बार फिर से मध्य प्रदेश में भी ये देखने को आया है कि कोरोना के नए आंकड़े जो कि 48 घंटे पहले 12,000 की संख्या में नए सामने आए थे, वो फिर बढ़े और बीते 24 घंटों के दौरान 13,601 कोरोना के नए पॉजिटिव मरीज मध्य प्रदेश में सामने आए हैं। चिंता की बात यह है कि इनमें से बानवे लोगों की मौत भी हुई है, जो कि एक बड़ा आंकड़ा है मध्य प्रदेश के लिहाज से। और मध्य प्रदेश में इसके बाद सख्ती बढ़ा दी गई है। खासतौर से जब हम बात करते हैं राजधानी भोपाल की, तो भोपाल समेत कई शहरों में जो लॉकडाउन लगा हुआ है उसे तीन मई तक के लिए बढ़ा दिया गया है। ये आप देखिए कोरोना कर्फ्यू की तस्वीरें हैं। बड़ी संख्या में पुलिस कर्मी जो हैं वो सड़कों पर तैनात है। जो लोग बाहर निकल रहे हैं बिना वजह, उन्हें वापस बैरिकेड से भेज दिया जा रहा है। हर जगह आपको डाइवर्जन और बैरिकेड दिख जाएंगे। हम जिस जगह पे मौजूद हैं ये भोपाल का वीआईपी रोड इलाका कहलाता है। आमतौर पर जिसे इंदौर या उज्जैन जाना है भोपाल से, वो इसी सड़क का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आज की तस्वीर आप देखिए, पूरी तरीके से सड़क जो है वो खाली पड़ी हुई है। डाइवर्जन से जो गाड़ियां निकल रही हैं, जिन्हें अस्पताल की तरफ जाना है या फिर ज़रूरी काम है, बैंक कर्मी जो हैं, सिर्फ वही लोग फिलहाल बाहर निकल सकते हैं। इंदौर, भोपाल, उज्जैन, ग्वालियर, जबलपुर, ये वो शहर हैं जो अभी भी चिंता का एक बड़ा विषय सरकार के लिए बने हुए हैं और इसीलिए सरकार ने कई शहरों में लॉकडाउन को बढ़ा दिया है, जिसे कोरोना कर्फ्यू का नाम दिया गया है। सबसे बड़ी बात यह है कि मध्य प्रदेश में एक्टिव केस लगातार ऊपर की ओर जा रहे हैं और अब मध्य प्रदेश में एक्टिव मरीजों की संख्या नब्बे हजार के पार जा पहुंची है, जिसके चलते फिलहाल देश के बड़े हॉटस्पॉट में से एक मध्य प्रदेश भी बन गया है। रवीश पाल सिंह, भोपाल।